जरूरत पढ़ जाए नहीं पता इसलिए बोलते समय ध्यान रखें इसका मतलब क्या है सर नहीं दी देखें बिर्जेश जी राधिनिती में जरुत तो होती है सबको जरुत होती है देखें इससे पहले जो विधान सभा के चुनाव होए थे मध्यपरदेश में और राजस्था यहां वहाइकटी हुई बहुजन समाज पार्टी भी वहाइकटा हुई और नेशनल लेवल पे जाकर के कुछ ना कुछ एक अलाइन्स की बाते चली लेकिन अंत तक कांग्रेश का बिहेवियर क्योंकि बहुजन समाज पार्टी कांग्रेश और बीजेपी को लगबग बहुजन समाज पार्टी के विजयकों को तोड़ा तो अलाइन्स किसे करेंगे कैसे करेंगे अब तक का बहुजन समाज पार्टी का जो जो भी अलाइन्स हुए उसमें तमाम पार्टियों नहीं फायदा होता है बहुजन समाज पार्टी को हमेरे सा नुक्षान ही रहता है जो आज का स्टेट्मेंट है इसको पुलिट के ली लूज बॉल बोलते हैं यानि कैरट लटकाना समाज पार्टी के खिलाप एक कुछ चक्रक्चे आजा रहा है परचार तंत्रों का गलत उप्योग हो रहा है जब हमने पहली बार कह दिया कि गटबंधन में सामिल नहीं होंगे तो नहीं होंगे ना आप रोज की रोज नहीं नहीं बाते करते हैं कल वहां जो इनकी अंकी गटबंधन की जो बाते हुरीयें वहां भी चर्चा हो रही है उसके बाद समाजवाधी पार्टी स्मयथ मॉर्य एक बताए है क्या अखिलेस जी जो समाजवादी पार्टी के रास्ती है द्यक्स भी है कांग्रियस उसको कितना सीरियस ले रही है पिछले आपने देखा है न बद्धेपरदिस के चुनाओं में उनको क्या बासा का प्रियोग किया उनको सीटे दी थी क्या है न तो हमारा मतलब यह नहीं है मेरा कहने का मतलब यह है कि बेहन जी बहुत सीरियस पॉलिटिक्स करती है जो भी वो कहती है वो अक्सरत है सच ही होता है सर्भ मुझे क्यावल इस लाइन के माहिने बता दो थोड़ा इसको डिकोड करो कि कब किसको कहा जरूरत पड़ जाए इसके क्या मतलब नहीं मैं यही आपको बता रहा था राजस्थान में बहुजन समाज पाटी और कांग्रेस अलग अलग चुनाव लड़ी लेकिन जब सत्ता जब सरकार बनाने की बात हो यह हमने यह वादा किया था कि हम बीजेपी को सत्ता में नहीं आने देंगे उसके बावजूद हमने उ कुछ लोग अंदर आ जाते हैं रोज नहीं नहीं बाते होती हैं अलाइस बनाओ तो सही हम बहुजन समाज पार्टी ने पहले जिन से यह कहा है कि हम इंडिया गट बंदन का हिस्सा नहीं है हम अकेले चुनाव लड़ेंगे हमारे साथ जूड़े रही है डिवेट को आगे बढ़ाएंगे मेरे साथ फरास की दुए समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता है कि दुए साथ स्वागत आपका अब आप ही बता दीजिए आप क्यों नहीं चाहते